Hello friends, welcome back to my channel. मैं प्रियंका मिश्रा अपने चैनल सुपर supermomkiduniya में आपका फिर से स्वागत करती हूँ। सो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं फेस और हेयर दोनों के बेस मेन प्रॉब्लम के बारे में। क्या होता है, हमारे स्किन पे आजकल तो पॉल्यूटेड, मतलब बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन हो गया है, तो पॉल्यूशन से हमारी स्किन डल हो जाती है और स्किन के डल होने का मेन कारण, सबसे बड़ा मेन रीज़न है स्किन पे होने वाले एक्ने, पिंपल्स, ब्लैकहेड्स, व्हाइटहेड्स। ये बहुत सारे, मतलब बहुत एक्सेस प्रॉब्लम है ये पिंपल्स हो जाना, मतलब इससे आपकी एक तो आपकी स्किन इवन नहीं दिखती, दूसरे में आपका स्किन टोन उभर के नहीं आता, आपका स्किन दिन पर दिन दिन पर दिन दिन पर दिन और ज़्यादा डार्केस्ट होते जाता है। सो, इस प्रॉब्लम से सॉल्यूशन के लिए अगर आप बहुत सारे मेडिकल से दवाई खा, दवाइयाँ खा चुके हैं, होम्योपैथिक की दवाई इस्तेमाल कर चुकी हैं, घरेलू चीज़ें बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर चुकी हैं, फिर भी आपके पिंपल्स ठीक नहीं हो रहे हैं, सो, उसका मेरे पास मैं आपको एक ऐसा, मतलब एक ऐसा मैं आपको रेमेडी बताने वाली हूँ, एक ऐसा ट्रिक बताने वाली हूँ जिसका इस्तेमाल करने से एक तो आपकी स्किन से एक्ने पिंपल्स भी धीरे धीरे जाएंगे। मैं ये नहीं कह रही हूँ, मैं इस चीज़ का दावा बिल्कुल नहीं कर रही हूँ कि आपने आज अपने स्किन पे इस एप्लीकेशन को अप्लाई किया और अगले दिन आपकी स्किन पूरी तरीके से स्मूथ एंड सफल हो जाएगी। एक दिन में कुछ भी नहीं होता। आपको कम से कम इस चीज़ को रेगुलर बेस पे इस्तेमाल करना पड़ेगा, तब जाकर आपकी स्किन पूरी तरीके से क्लियर और ग्लोइंग भी होगी और आपकी स्किन एक्ने प्रोन स्किन से खत्म हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, उस चीज़ का नाम है रोजमेरी Essential oil. इस चीज़ का आपको मैं नज़दीक से दिखा दूं। सो फ्रेंड्स, ये ऑर्गेनिक का है रोजमेरी Essential oil. ये Essential oil है, ये फेशियल ऑयल नहीं है, इसलिए आपको भूल कर भी इसे अपने मेकअप करते समय इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि फेशियल ऑयल नहीं है, ये Essential oil है। इसे आप अपने रा, राइट राइट जो रूटीन होता है उसमें आप अपने स्किन को अच्छे से फेस वॉश कर लीजिए। उसके बाद क्या कीजिए कि आप अपने स्किन पे अगर आप कोई जेल अप्लाई करती हैं, क्योंकि हमें फेस वॉश करने के तुरंत अपने फेस वॉश करने के दो मिनट के अंदर ही अपने स्किन पे मॉइस्चराइजर इस्तेमाल करना है, तभी जाकर आपकी स्किन जो होगी वो अच्छे से हाइड्रेट बनी हुई रहेगी, नहीं तो आपकी स्किन में ड्राइनेस की प्रॉब्लम बहुत जल्दी आ जाएगी और आपके रिंकल्स भी बहुत जल्दी दिखने लगेंगे। देखिए, रिंकल्स का आना हम नहीं रोक सकते, रिंकल्स एक नेचुरली चीज़ है, ये आएंगे ही आपकी स्किन पे, लेकिन आप इसकी, इसकी स्पीड को स्लो ज़रूर कर सकती हैं।
सो फ्रेंड्स, रिंकल्स का आना, फाइन लाइंस का आना और एक्ने प्रोन ये सब स्किन का आना हम अपनी स्किन पे नहीं रोक सकते। हार्मोन्स के प्रॉब्लम और नेचुरल के बढ़ते पॉल्यूशन की वजह से ये सब हमारी स्किन पे बहुत जल्दी आ जाएंगे, लेकिन हम इसकी स्पीड को थोड़ी स्लो कर सकते हैं। जैसे कि अगर हमारे स्किन पे जो रिंकल्स हैं अगर वो थर्टी फाइव फोर्टी के एज में आ रहे हैं तो आप इसके एज को बढ़ा सकते हैं। आप फिफ्टी के एज में, फिफ्टी से फिफ्टी फाइव के एज में आपकी स्किन पे हल्के से रिंकल्स आना उस समय आपको विजिबल होने लगेंगे, लेकिन उसके पहले वो विजिबल नहीं होंगे। आ, आप नाइट के रूटीन में क्या कीजिए कि आप मॉइस्चराइजर जो भी अप्लाई करें या फिर आप जो भी नाइट क्रीम इस्तेमाल करती हैं उसके साथ आप इस Essential oil को, जो ये Essential oil है, इसे आप एक ड्रॉप, बस आपको एक ड्रॉप से बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं लेना, मतलब कि एक बूंद, एक बूंद उसमें मिलाकर उस क्रीम में इसको ऐड करना है। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्सअप करना है। मिक्सअप करने के बाद आपको आपके पूरे स्किन पे इसे अच्छे से अप्लाई करना है। आ, आप अपने आइज एरिया के पास और यहाँ ब्लैक हेड्स के पास भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अपने लिप एरिया के पास जिसको ज़्यादा pigmentation की समस्या होती है वो भी इसे अपने लिप के पास ज़्यादा pigmentation होती है। और यहाँ पे हमारे डार्क सर्कल होते हैं, यहाँ भी आप अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपका जो डार्क सर्कल होगा और pigmentation एक्ने आपका बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा, बहुत जल्दी। लेकिन आपको इसका रेगुलर इस्तेमाल करना पड़ेगा, आपको इसको एक दिन भी स्किप नहीं करना पड़ेगा। सो आप अगर आपको रिजल्ट इसके अच्छे आ जाएंगे तो तभी आप मुझे कमेंट्स कीजिएगा, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको इसका रिजल्ट कैसा लगा। आपको 7 दिनों के अंदर इसका रिजल्ट आसानी से दिखने लगेगा। सो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको मेरा आज का वीडियो? आई होप आपको आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना भी मत भूलिए। साथ ही साथ मुझे मेरे चैनल को, मेरे वीडियो को लाइक भी कीजिए और मुझे कमेंट्स करके भी बताइए कि मैं आपके लिए कौन-कौन से टॉपिक पे और वीडियो बना सकूँ। Thanks for watching friends.